नमस्कार सभी को। तो यहाँ पर हम लोग Class 8 Civics के कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स डिस्कस करेंगे। जो नोट्स हैं ये आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट कर देंगे, आसानी से आप इसको कवर अप कर सकते हैं इस नोट से। और जो चैप्टर है उसका नाम है why do we need a parliament. तो हम लोग के कंट्री में से पार्लियामेंट है तो उसकी नीड क्या है, तो उससे रिलेटेड यहाँ पर पूरा टॉपिक हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट टर्म्स में सबसे पहला जो टर्म दिया गया वो पार्लियामेंट खुद है। तो पार्लियामेंट क्या होता है, तो पार्लियामेंट में अगर इंडिया में अगर पार्लियामेंट देखा है तो इसमें मेनली तीन बॉडीज आती हैं। पहला प्रेसिडेंट आते हैं, सेकंड राज्यसभा आती है और थर्ड क्या आती है, लोकसभा आती है। याद रखिएगा केवल राज्यसभा और लोकसभा पार्लियामेंट नहीं होती, उसमें प्रेसिडेंट भी आते हैं पार्लियामेंट में, ठीक है। और पार्लियामेंट है कि हाईएस्ट लॉ मेकिंग बॉडी, तो जो लॉज बनते हैं हम लोग की कंट्री में, तो अगर सेंटर, सेंट्रल लेवल पे अगर देखे जाए जो लॉज बनते हैं वो कहाँ बनते हैं, पार्लियामेंट में बनते हैं। तो लॉ मेकिंग बॉडी कौन सी होती है हमारी भारत की, वो है पार्लियामेंट, ठीक है। It is also known as संसद, इसको संसद भवन या संसद भी कहा जाता है पार्लियामेंट हाउस को, ठीक है। इसके बाद आते हैं देखिए अगला टॉपिक में राज्यसभा दिया गया, क्योंकि आपको बताया भी हमने तीन होते हैं, प्रेसिडेंट, लोकसभा और राज्यसभा। तो राज्यसभा में अगर देखेंगे क्या है, तो इसको काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि इसके जो मेंबर्स होते हैं, राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं वो किससे आते हैं, स्टेट से आते हैं। देखिए स्टेट से तो लोकसभा के मेंबर आते हैं, लेकिन यहाँ पर जो मेंबर्स हैं वो पर्टिकुलरली क्या होता है कि एक स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन जो लोकसभा के मेंबर्स होते हैं वो एक स्टेट को ना रिप्रेजेंट करके एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कोई भी अगर, अ, सांसद है, कोई भी अगर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, मान लीजिए उत्तर प्रदेश से है, तो ऐसा नहीं होगा कि वो उत्तर प्रदेश के लखनऊ से हो या सीतापुर से हो या मुजफ्फरनगर से हो, ऐसा नहीं है। लेकिन लोकसभा में अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती है, ठीक है। स्टेट में भी क्या होती है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती है। जैसे लखनऊ एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, तो मान लीजिए वहां से कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, तो यहाँ पर जो मेंबर्स होते हैं लोकसभा में वो कॉन्स्टिट्यूएंसी से होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं वो एक स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं। अगर राज्यसभा को देखा जाए तो इसका एक और नाम है, इसको अपर हाउस भी कहा जाता है, ठीक है। क्या कहते हैं इसको, इसको अपर हाउस भी कहा जाता है, ये बात याद रखिएगा। मैक्सिमम स्ट्रेंथ क्या होती है इसकी, 250 इसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ है, ठीक है। और इसको चेयर कौन करता है, मतलब अगर राज्यसभा का चेयरपर्सन पूछा जाए कौन है, तो वो वाइस प्रेसिडेंट होता है। ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है। एक्स ऑफिशियो का मतलब ये होता है कि अगर कोई भी वाइस प्रेसिडेंट बनेगा तो वो अपने आप से ही राज्यसभा का क्या हो जाएगा, चेयरमैन हो जाएगा। एक बात याद रखिएगा, 238 मेंबर्स जो होते हैं वो इलेक्टेड होते हैं इसमें, ठीक है। 238 मेंबर्स कैसे होते हैं, इलेक्टेड होते हैं, और 12 मेंबर्स ऐसे होते हैं जिनको प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं, ठीक है। वो अलग-अलग फील्ड से होंगे, जैसे लिटरेचर से होंगे, आर्ट से होंगे, सोशल सर्विसेज से होंगे, साइंस से होंगे। तो इस तरीके से आपको 12 मेंबर्स देखने को मिलेंगे राज्यसभा में, जो प्रेसिडेंट जिनको नॉमिनेट करते हैं।
लोकसभा की बात अगर करी जाए तो इसको और क्या कहा जाता है, तो हाउस ऑफ पीपल कहा जाता है। अब इसको हाउस ऑफ पीपल क्यों कह रहे हैं? क्योंकि देखिए लोकसभा जो है वहां पर जो लोग इलेक्ट होके आते हैं वो डायरेक्ट इलेक्शन होता है, मतलब जो आम जनता है वो डायरेक्ट इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती है, वोट देती है लोगों को, ठीक है। उनके जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट, जो भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से उनके जो खड़ा हुआ होता है प्रतिनिधि, जिसको रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं, उनको वोट देती है और वो यहाँ पर लोकसभा में आते हैं। तो इसीलिए इसको क्या कहा गया, हाउस ऑफ पीपल कहा गया है। टोटल मेंबरशिप कितनी है इसकी, 550 है, पहले 55, 52 हुआ करती थी। दो एंग्लो इंडियन होते थे जिसको प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते थे, अब ये एंग्लो इंडियन वाला जो सिस्टम था उसको खत्म कर दिया है। It is presided over by the speaker. और लोकसभा में अगर आप देखेंगे चेयरपर्सन नहीं होता, इसमें क्या होता है, स्पीकर होता है, ठीक है। ये बात याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और स्पीकर होता कौन है, तो लोकसभा के जो भी मेंबर इलेक्ट होके आते हैं उन्हीं में से एक मेंबर को स्पीकर बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, ऑपोजिशन पार्टी क्या होती है। ऑपोजिशन पार्टी के बारे में बताया गया है। तो opposition in the parliament is formed by all the political parties that oppose the majority party और कोएलिशन फॉर्म। जैसे मान लीजिए अगर बात करी जाए, जैसे मान लीजिए एक भी पार्लियामेंट है और इसमें मान लीजिए 100 सीट्स हैं, ठीक है, और 100 में से मान लीजिए 60 सीट्स ए को मिली और 40 सीट जो है वो बी पार्टी को मिली है, ठीक है। तो अगर पूछा जाए सरकार कौन बनाएगी, तो सरकार वो पार्टी बनाती है जो मेजोरिटी में होती है, तो मेजोरिटी पार्टी आपकी ए हो गई। लेकिन इसमें अगर आप देखेंगे 40 जो मेंबर्स हैं वो क्या करेंगे, तो वो अगर ये कोई ऐसी, कोई ऐसी पॉलिसी बनाते हैं जो भारत के संविधान के खिलाफ है या जो और लोगों को नुकसान कर सकती है, तो उसके खिलाफ ये आवाज उठाते हैं। तो इन इन पार्टी को क्या कहा जाएगा, ऑपोजिशन पार्टी कहा जाता है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर कही गई है। तो अपोज दी मेजॉरिटी पार्टी और कोएलिशन। अब देखिए कोएलिशन की यहाँ बात हो गई, कोएलिशन क्या होता है, तो देखिए होता ये है, जैसे मान लीजिए अब मल्टी पार्टी सिस्टम की बात अगर करी जाए, मान लीजिए तीन पार्टीज हैं, ए, बी और सी। ए के पास मान लीजिए गई 20 सीटें, ठीक है, 100 सीटें थी टोटल। बी के पास गई मान लीजिए 40 सीटें और सी के पास कितनी आई, तो 40 सीटें आई। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी ऐसा नहीं है जो 50% से ज्यादा सीटें जिसके पास हों। तो क्या करेंगे, जैसे ए और बी एक ही विचारधारा के थे, ये दोनों पार्टी जुड़ गई और इन्होंने कहा हम दोनों लोग मिल के इलेक्शन, दोनों लोग मिल के गवर्नमेंट फॉर्म कर देंगे। तो ऐसी गवर्नमेंट को कहा जाता है कोएलिशन गवर्नमेंट। तो सी जो होगा वो इसमें क्या हो जाएगा, ऑपोजिशन में हो जाएगा। तो इस तरीके से भी आपको समझना जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, ईवीएम की बात करी गई है। तो पहले जो वोटिंग होती थी वो कैसे होती थी, तो पेन एंड पेपर पे, पेपर वोटिंग होती थी, ठीक है। पेपर पे जाके बाकायदा ठप्पा लगता था, वो सब चीजें होती थी। लेकिन अब अगर आप वोटिंग कभी देखेंगे या आप आगे चल के वोटिंग करेंगे तो क्या होता है, वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, ठीक है। इसमें एक बटन लगे होते हैं, कई सारे बटन होते हैं अलग अलग पार्टीज के, ठीक है, नाम लिखे होते हैं, जो भी कैंडिडेट होता है, पार्टी का सिंबल बना होता है, उस पर आपको जाके उंगली प्रेस करनी होती है, मतलब उस पर बटन होता है, बटन से उंगली पे प्रेस करना है, ठीक है, बटन प्रेस करना होता है उंगली से और जो आसानी से वोट उसमें पड़ जाता है। तो इसी को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन कहते हैं, ठीक है। रिप्रेजेंटेटिव कौन होते हैं? तो रिप्रेजेंटेटिव सिंपल सी बात है, भी हमने आपको बताया था। जैसे मान लीजिए लोकसभा है तो अलग-अलग स्टेट्स में, ऐसे मान लीजिए यूपी है तो यूपी में अगर आप देखेंगे 80 लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, तो हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से कोई ना कोई एक मेंबर इलेक्ट होके पहुंचेगा, ठीक है। तो जिस भी कॉन्स्टिट्यूएंसी के आप होंगे वहां उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में कोई ना कोई मेंबर होगा जो लोकसभा में पहुंचा होगा। चलिए आप लोग ये जरूर लिख के बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आप जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते हैं वो कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है और उसमें जो लोकसभा का मेंबर है इस समय, ठीक है, वो कौन है, ये आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, ठीक है। तो जो भी पर्सन इलेक्ट होके आता है लोगों के द्वारा उसी को कहा जाता है पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव। अब रिप्रेजेंटेटिव क्यों कहा गया? क्योंकि देखिए लोगों ने उसको क्यों इलेक्ट किया, लोगों ने इसलिए इलेक्ट किया क्योंकि देखिए जैसे लोग हैं तो लोग तो बहुत सारे होंगे किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में। जैसे मान लीजिए 10 लाख लोग हैं तो 10 लाख लोगों को सबको तो लोकसभा में भेज नहीं सकते, तो सब में से देखा जाता है मेजॉरिटी की बात जो माने या मेजॉरिटी की बात जो वहां जाके रखे अपनी लोकसभा में, ठीक है। मतलब एक तरीके से कह सकते हैं 10 लाख को जो रिप्रेजेंट कर रहा है उसी को कहा जाता है रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है। मतलब जो रिप्रेजेंटेटिव होगा वो इन 10 लाख लोगों की बात को कहाँ जाके रखेगा, लोकसभा में जाके रखेगा, इसीलिए उसको क्या कहा गया है, रिप्रेजेंटेटिव कहा गया है, ठीक है। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की बात अगर करते हैं, ये क्या होता है, तो देखिए यूनिवर्सल का मतलब होता है एक तरीके से सभी, एडल्ट का मतलब जो एडल्ट हो गए हैं 18 प्लस की बात अगर करी जाए, फ्रेंचाइज का मतलब एक तरीके से वोटिंग सिस्टम है। तो all adult citizen of country enjoy right to vote, ठीक है। तो हम लोग के भारत में अगर आप देखेंगे तो जो भी एडल्ट सिटीजन है, एडल्ट सिटीजन मतलब जो भी 18 प्लस हो गया है उसको क्या प्रोवाइड किया गया है, राइट टू वोट प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। इसी को यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज कहते हैं। यूनिवर्सल क्यों है? क्योंकि यहाँ पर 18 प्लस चाहे कोई भी हो, ठीक है, चाहे वो मेल हो, चाहे वो फीमेल हो, या मान लीजिए ट्रांसजेंडर है या कोई और कम्युनिटी का है, ठीक है, कोई भी अगर है तो सबको क्या करते हैं, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज को मतलब वोटिंग राइट सबको दी गई है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करता हो, किसी भी कास्ट से बिलोंग करता हो, किसी भी रिलीजन से बिलोंग करता हो, बस क्या होना चाहिए, सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ इलेक्टोरल रोल में उसका नाम जरूर होना चाहिए, ठीक है। इलेक्टोरल लिस्ट होती है, उसमें अगर आपका नाम है, अगर आपने नाम उसमें अपना दर्ज करवाया है तभी आप वोट दे सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए ऐसा है कि आपका नाम नहीं है लेकिन आप फिर भी पोलिंग बूथ पे पहुंच जाते हैं कि हमको इलेक्शन में वोट देना है, तो आप नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा। कोएलिशन क्या होता है अभी हमने आपको बता ही दिया था, ठीक है। तो when one party does not get clear majority, तो एक पार्टी को जब क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिलती है तो क्या होता है कि कई सारी पार्टीज एक ग्रुप बनाती हैं, ठीक है। जैसे आपने इस समय देखा होगा इंडिया नाम का ग्रुप एक चल रहा है जिसमें कांग्रेस और कुछ छोटी-छोटी पार्टीज हैं जो मिली हैं।
इसी तरीके से बीजेपी जो है वो ग्रुप जो मिला के मतलब इसको एनडीए कहा जाता है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, ठीक है। तो इसमें बीजेपी पार्टी मेन मेजर रहती है और कुछ छोटी छोटी पार्टीज रहती हैं। पहले यूपीए चलता था जिसमें कांग्रेस मेजर में रहती थी और कुछ छोटी छोटी पार्टियां रहती थी। तो ये लोग क्या करते हैं, जब एक, एक को क्लियर मेजोरिटी नहीं मिलती है तो कुछ छोटी-छोटी पार्टियों के साथ मिलके ये गवर्नमेंट को फॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। तो इसी को कोएलिशन कहा जाता है, मिलना, ठीक है, ग्रुप फॉर्म करना। रूलिंग पार्टी क्या होती है, तो जो पार्टी कंट्री पे रूल करती है, रूल क्या करती है, मेनली आप कह सकते हैं कि कंट्री का जो एक तरीके से मेजॉरिटी में पार्टी होती है, जो लोकसभा में जो मेजॉरिटी पार्टी होती है, इसी को क्या कहते हैं, रूलिंग पार्टी होती है, ठीक है। अब रूलिंग पार्टी में जरूरी नहीं कि अकेली एक पार्टी हो, हो सकता है कोएलिशन भी हो। अनरिजॉल्व्ड क्या होता है, it refers to situation in which there is no easy solution to the problems. अब अनरिजॉल्व्ड मतलब सिंपल सी बात है, जो रिजॉल्व नहीं हो पाया, मतलब जो सॉल्यूशन था वो प्रॉपर नहीं दिया जा चुका, क्योंकि न-, नहीं दिया गया क्योंकि वहां पर इजी सोल्यूशन उसका अवेलेबल नहीं था, ठीक है। उससे रिलेटेड भी आगे कोई बात यहाँ पर फिलहाल होगी तो उसको देख लिया जाएगा। अब आते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट पार्लियामेंट। अब पार्लियामेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, जैसे पार्लियामेंट जो है वो किस वर्ड से आया, तो पार्ले वर्ड से आया, और पार्ले का मतलब होता है टू डिस्कस, ठीक है। पार्लियामेंट का काम क्या होता है कि ये नए लॉज बनाता है, और अगर कोई ऐसे लॉज हैं जो पुराने हो चुके हैं, जिनकी अब एक तरीके से मान्यता खत्म हो चुकी है, मतलब जो टाइम के साथ, क्योंकि देखिए जब टाइम चेंज होता है, ठीक है, तो बहुत सारी नई नई चीज़ें, मॉडर्नाइजेशन, मॉडर्न वर्ल्ड में नई नई चीज़ें आती रहती हैं, तो लॉज को भी बदलते रहना चाहिए। तो अमेंडमेंट इसी को कहा गया है कि जब कोई लॉ पुराना हो जाए, जो आज के ज़माने में सूट ना करे, तो उसको क्या कर दिया जाता है, अमेंड कर दिया जाता है, ठीक है। तो वो अमेंडमेंट का काम भी कौन करता है, पार्लियामेंट ही करती है। पार्लियामेंट में क्या क्या होता है, अभी हमने आपको बताया था, प्रेसिडेंट होते हैं, राज्यसभा होता है और लोकसभा, ठीक है। मेंबर्स कितने क्या होते हैं बता चुके हैं। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा, राज्यसभा जिसको अपर हाउस कहते हैं, उसकी पहली सिटिंग, पहली बार जो राज्यसभा बैठक करी है वो कब करी है, 3 अप्रैल 1952 में करी है। मतलब ये समझ के चलिए 1947 में हमारा देश आजाद हुआ, उसके 5 साल बाद पहली बैठक हुई राज्यसभा की, और ऐसे ही लोकसभा की बैठक राज्यसभा के बाद हुई है 13 मई 1952 को, ठीक है। अब आते हैं नीड ऑफ पार्लियामेंट पे, क्यों पार्लियामेंट की हम लोग को जरूरत होती है। तो पहले उससे पहले थोड़ा सा हम लोग बेसिक हिस्ट्री देख लेते हैं, क्या उसमें कहा गया है। अब जैसे India got freedom about long tough struggle, तो देखिए भारत को आज़ादी इतनी आसानी से तो मिल नहीं पाई, बहुत ही बड़ा स्ट्रगल रहा, बहुत ही कठिन स्ट्रगल रहा, उसके बाद हम लोग को आज़ादी मिली। लेकिन इस स्ट्रगल के दौरान, in this struggle for freedom, people from different background participated. अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो स्ट्रगल रहा है उसमें ऐसा नहीं है कि केवल एक बैकग्राउंड, मतलब एक बैकग्राउंड का मतलब केवल किसान भाइयों ने ही पार्टिसिपेट किया हो, या आर्मी, मतलब एक तरीके से जो भी पुलिस के लोग थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया, सभी लोगों ने, केवल डॉक्टर्स ने, केवल इंजीनियर्स ने, ऐसा नहीं है, सभी ने पूरी तरीके से पार्टिसिपेट किया, तभी हम लोग को आज़ादी मिल पाई। तो हर एक बैकग्राउंड का आदमी अगर था तब उस, और सबने क्या किया है, अलग-अलग तरीके से पार्टिसिपेट किया है, किसमें? फ्रीडम स्ट्रगल में। They were greatly inspired by the ideas. अब देखिए हम लोग को जो इंस्पिरेशन था, ठीक है, मतलब ये कह सकते हैं कि हम लोग क्या सोच के, अ, ये जो, अ, फ्रीडम स्ट्रगल लड़ रहे थे, क्या सोच के लड़ रहे थे कि हम लोग को फ्रीडम मिलेगी, हम लोग को इक्वालिटी मिलेगी, हम लोग को पार्टिसिपेशन मिलेगा डिसीजन मेकिंग में। तो ये हम लोग को इंस्पायर करता था। फ्रीडम किससे मिलेगी? तो सिंपल सी बात है, ब्रिटिश का जो राज था, जो कॉलोनियल रूल था, उससे फ्रीडम मिलेगी। इक्वालिटी क्यों? क्योंकि पहले अगर आप देखेंगे ब्रिटिश टाइम पे तो इक्वालिटी बिल्कुल भी नहीं थी। ब्रिटिशर्स को सब अच्छी अच्छी चीज़ें दी जाती थी, सारी रॉयल्टी उन्हीं के पास थी, ठीक है, या महाराजा महाराजा के पास हुआ करती थी। आम जनता बिल्कुल बेकार ऐसे ही मतलब कुत्तों की तरह रहती थी। इंडियन डॉग्स भी कहा जाता था, आपको पता ही होगा। इसी के साथ पार्टिसिपेशन एंड डिसीजन मेकिंग का मतलब क्या है कि कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशंस अगर बनाए जाएंगे, ठीक है, तो प-, पहले भारतीयों से पूछा जाएगा तब बनाया जाएगा, ऐसा हम लोग चाहते थे, लेकिन पहले नहीं होता था। जैसे रॉलेट एक्ट आया तो रॉलेट एक्ट को भारतीय तो बिल्कुल नहीं चाह रहे थे, लेकिन फिर भी आया, ठीक है। तो इसीलिए, अ, एक तरीके से फ्रीडम स्ट्रगल हो रहा था, तो इन तीन मांगों को लेके हो रहा था, ठीक है। इसके बाद आते हैं, इसके बाद देखिए क्या कहा गया, the British government had created such an havoc. अब देखिए ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी बहुत ही खतरनाक गवर्नमेंट थी, ठीक है। वो इस तरीके का हैवॉक क्रिएट करती थी कि इंडियंस कभी भी अपनी हक के बारे में सोच भी नहीं पाते थे, मांगना तो बहुत दूर है, सोच भी नहीं पाते थे। नेवर डेयर टू क्रिटिसाइज, और जब हक के बारे में सोच नहीं पाते थे तो जो भी डिसीजन ब्रिटिशर लेते थे उनके डिसीजन को आसानी से वो मान भी लेते थे, चाहे ना मानने का मन भी ना कर रहा हो, लेकिन फिर भी उसको मजबूरी में मानना पड़ जाता था। जैसे मान लीजिए टैक्स की अगर बात करी जाए, ठीक है, तो ये हुआ कि जैसे मान लीजिए 2000, अ, या मान लेते हैं 1950 में, ठीक है, 50 तो बहुत देर की बात हो गई, 1920 में मान लेते हैं टैक्स कहा गया 33% है, और मान लीजिए 1930 में कह, कह दिया गया अब टैक्स 50% लिया जाएगा, तो किसानों को ये देना तो टफ होगा, लेकिन फिर भी देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि नहीं देंगे तो जेल भेज दिए जाएंगे, मारे जाएंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कोई भी ऐसा डिसीजन ब्रिटिशर लेते थे जो टफ होता था, लेकिन फिर भी जो इंडियंस होते थे उसको मानना पड़ता था, क्योंकि जो रूल था बहुत ही खतरनाक रूल था वो, ठीक है। The freedom movement change this situation, लेकिन जो सिचुएशन चल रही थी वो फ्रीडम मूवमेंट से क्या होने लग गई, चेंज होने लग गई। The nationalist began to openly criticise the British government. अब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट की खराब तरीके की पॉलिसीज थी, ऐसी पॉलिसीज थी जो इंडियंस को क्या कर रही थी, एक तरीके से बहुत ज़्यादा, अ, एक्सप्लॉइट कर रही थी, वो सारी पॉलिसीज अब जो नेशनलिस्ट हमारे रूलर लोग थे वो सामने लाने लग गए थे और डिमांड्स करने लग गए थे कि इस तरीके की पॉलिसीज ना लाई जाए। क्या-क्या डिमांड ये लोग कर रहे थे? They demanded that there should be elected members in the legislature. तो देखिए इनकी सबसे बड़ी डिमांड ये थी कि जो लेजिस्लेचर है उसमें अब कैसे मेंबर्स होने चाहिए, इलेक्टेड मेंबर्स होने चाहिए। पहले क्या था, जो ब्रिटिश की गवर्नमेंट कह देती थी वैसे ही मेंबर्स लेजिस्लेचर में आ जाते थे, लेकिन इनका क्या कहना था, नेशनलिस्ट, अ, लीडर्स का कहना ये था कि जो भी लीडर्स होने चाहिए, जो भी, अ, मेंबर्स होने चाहिए लेजिस्लेचर में, वो कैसे होने चाहिए, इलेक्टेड होनी चाहिए, मतलब एक इलेक्शन के थ्रू आए हों, ठीक है, with a right to discuss the budget and ask question. दूसरी बात मांग ये थी कि इनके पास भी राइट होना चाहिए, मतलब जो आम जनता है, ठीक है, या जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं लेजिस्लेचर में, उनके पास ये राइट होना चाहिए कि वो बजट पे डिस्कशन कर सके। अब बजट क्या होता है, तो बजट होता है जो भी फाइनेंसेस होते हैं, जो भी फाइनेंशियल चीजें होती हैं, उससे रिलेटेड अगर कोई नया नियम बन रहा होता है तो उसको यहाँ पर बजट कह सकते हैं। या ये कह सकते हैं कि जैसे घर का बजट होता है तो कितना पैसा आएगा, कहाँ से आएगा और कैसे पैसा खर्च होगा, उसके बारे में जो बात होती है वो बजट में करी जाती है। तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछने की आज़ादी हो, उसमें डिस्कशन करने की आज़ादी हो, ये लोग कहना चाह रहे थे, ठीक है। उससे रिलेटेड कई सारे डिसीजंस भी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लिए, लेकिन बहुत अच्छे नहीं थे, ठीक है। 1909 में क्या हुआ कि स-, कुछ रिप्रेजेंटेशन जो था, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन, वो लेजिस्लेचर्स में दिया गया, ठीक है। यहाँ पर वोटिंग की बात अगर करी जाए तो वोटिंग अगर आप देखेंगे तो कभी भी यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज ब्रिटिशर ने भारतीयों को नहीं दी, ठीक है। एडल्ट्स को वोट करने को तो दिया, लेकिन सभी को अलाउड नहीं था, ठीक है। केवल उन्हीं को अलाउड था जो टैक्स देते थे, जिनके पास अच्छी खासी प्रॉपर्टी थी, केवल उन्हीं को ही वोट देना अलाउड था। इसका मतलब यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज ब्रिटिश के टाइम पे नहीं आई थी, ठीक है। Also people could not participate in decision making under the British rule. और ब्रिटिश रूल में कितना हम लोग कहते रहे, कितना नेशनलिस्ट लीडर कहते रहे कि हम लोग को आज़ादी दो, ठीक है, डिसीजन मेकिंग में आज़ादी दो, डिसीजन मेकिंग जब भी करो तो उसमें हम लोग को पार्टिसिपेशन को ध्यान में रखा जाए, लेकिन ऐसा कभी वो लोग किए ही नहीं, ठीक है। इसके बाद आते हैं but the nationalist wanted that all person in independent India would be able to participate in making decision. देखिए हमारे नेशनलिस्ट जो लीडर्स होते थे, ठीक है, नेशनलिस्ट लीडर में आपको सब लीडर मिल जाएंगे, जो भी हमारे लीडर सबके सब नेशनलिस्ट हैं। नेशनलिस्ट का मतलब राष्ट्रवादी है, ठीक है। तो ये सब क्या चाहते थे, ये सब ये चाहते थे कि जब भी हम लोग इंडिपेंडेंट हो, ठीक है, जब भी देश आज़ाद हो, तो उसमें डिसीजन मेकिंग जो दी जाए वो सभी को दी जाए, मतलब सभी लोग पार्टिसिपेट कर सकें डिसीजन मेकिंग में। ऐसा ना हो कि जो हायर क्लास है, जिनके पास बहुत पैसा है या जो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं, वही केवल डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर एक इंसान जो भारत में रह रहा है, जो भारत का नागरिक है, उसको ये अथॉरिटी होनी चाहिए, उसके पास में ये पावर होनी चाहिए कि वो डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट कर सके। तो ये हमारे नेशनलिस्ट जो लीडर्स थे उनकी डिमांड थी कह सकते हैं, या उनका ये सोच था, ठीक है। इसके बाद आते हैं देयरफॉर, इसीलिए क्या होता है कि जब इंडिया फ्रीडम मिलती है इंडिया को, तो जो एस्पायरेशंस और जो ड्रीम्स थे, ठीक है, हमारे नेशनलिस्ट लीडर के जो एस्पायरेशंस और जो ड्रीम्स थे वो किस में डाल दिए गए, वो कॉन्स्टिट्यूशन में एक, एक मूलभूत ढांचे के रूप में डाल दिए गए, एक बेसिक स्ट्रक्चर के रूप में कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे डाल दिए गए।
The constitution of independent India laid down the principle of universal adult franchise. और इसीलिए क्या किया गया, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की बात करी गई, ठीक है। अब क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन जब बनता था तो उस पर डिस्कशन होते थे, केवल यही एक ऐसा मुद्दा था जिस पे कोई डिस्कशन नहीं हुआ, सबने सर्वसम्मति से मान लिया कि हाँ यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज होना चाहिए। Now all adult citizen of the country have the voting rights. अब अगर आप देखेंगे भारत में, ठीक है, तो हर एक सिटीजन के पास वोटिंग राइट है। अब यहाँ पर ये नहीं देखा था कि आप कितने गरीब हो या कितने अमीर हो, कि आपके पास चार पहिए गाड़ी है कि आपके पास दस पहिए, ये सब नहीं देखा जाता। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का मतलब ये है कि जहाँ पर वोटिंग होती है वहाँ पर अगर कोई बहुत रिच इंसान है और बहुत गरीब इंसान है तो दोनों के दोनों लोग सेम लाइन पे लग के ही वोट देते हैं, सेम प्रोसेस में ही दोनों लोग वोट देते हैं, ठीक है। तो ये पावर है, इसका मतलब ये है कहीं ना कहीं कि जो अमीर है और जो गरीब है वो इस केस में बिल्कुल बराबर हो जाता है, ठीक है, वोटिंग देने के केस में। तो पावर दोनों की एक ही जैसी है। In a democratic form of government the individual और citizen is the most important person. अब देखिए डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में अगर आप देखेंगे तो जो सिटीजन होता है, ठीक है, जो नागरिक होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। क्यों इंपॉर्टेंट है? सिंपल सी बात है, क्योंकि यही सिटीजन क्या करेगा, वोटिंग करेगा, वोट देगा और उसी को वोट देगा जो उसके पक्ष में बात रखता होगा, जो उसके अच्छाई की बात करता होगा, जो देश के अच्छाई की बात करता होगा, उसी को ही वोट दिया जाता है जो डेवलपमेंट की बात करता है। Now the question arises how the individual give approval to the government. देखिए क्वेश्चन ये आता है कि किस, मतलब हम लोग कैसे कह सकते हैं कि इंडिविजुअल जो है वो कैसे अप्रूवल दे पाएगा गवर्नमेंट को, मतलब वो कैसे किसी गवर्नमेंट को अप्रूव कर पाएगा कि हाँ ये गवर्नमेंट होनी चाहिए, ये गवर्नमेंट नहीं होनी चाहिए। तो इसके लिए बहुत सिंपल सा तरीका है इलेक्शन, ठीक है। तो इलेक्शन में उसी को वोट देगा जिसको पसंद करता होगा, जिसकी पॉलिसीज को ज़्यादा अच्छा मानता होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से उसी गवर्नमेंट इसीलिए बन पाएगी जब वो मेजोरिटी में उसको वोट देगा। People and their representative, people would elect their representative to the parliament. इसके बारे में भी हमने आपको बताया था कि अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जिन पे वोटिंग होती है, और कोई जो ऐसा होता है जिसको सबसे ज्यादा वोट मिलते हैं वो लोकसभा पहुँच जाता है या मतलब एक तरीके से पार्लियामेंट पहुँच जाता है। Then one group from among the elected representative from the government. अब देखिए एक पॉलिटिकल पार्टी बनी, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, अलग-अलग रिप्रेजेंटेटिव्स आए, अलग-अलग जगह से आए, ठीक है। उन लोग ने मान लीजिए किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के नाम पे चुनाव लड़ा, तो ये सब के सब क्या होंगे, ग्रुप बनाएँगे, ठीक है, जिसको पॉलिटिकल पार्टी कहा जाता है, और यही ग्रुप क्या करेगा, गवर्नमेंट फॉर्म करेगा। क्या करेगा, गवर्नमेंट फॉर्म करेगा।
वही बात यहाँ पर लिखी गई है। The parliament is made up of all representatives together. अब पार्लियामेंट जो है वो क्या है? It is made up of all representatives together and it guides the government. और क्या करती है पार्लियामेंट का काम केवल ये नहीं सरकार बनाना, पार्लियामेंट जो है गवर्नमेंट को गाइड भी करती है, ठीक है, कि अगर गवर्नमेंट कोई गलत काम कर रही है या गवर्नमेंट के कुछ ऐसे मिनिस्टर्स हैं जो गलत काम कर रहे हैं तो उन पे कंट्रोल रखने का काम भी कौन करता है? पार्लियामेंट करता है। It means people through their chosen representative form the government and control it. तो देखिए लोगों का काम केवल ये नहीं है कि रिप्रेजेंटेटिव को चूज कर लिया, जो रिप्रेजेंटेटिव चूज किए जाते हैं वो क्या करते हैं कि जो भी गवर्नमेंट फॉर्म होती है उसको कंट्रोल भी करते हैं, ठीक है। मतलब अभी हमने आपको बताया जैसे कि अगर उनके द्वारा कोई गलत तरीके की पॉलिसी बनाई जाती है तो उसके अगेंस्ट एक्शन भी लेते हैं, ठीक है। अब कैसे एक्शन लेते हैं उसके बारे में आगे दिया गया है। तो रोल ऑफ पार्लियामेंट की यहाँ पर बात करी गई है। The Indian parliament came into existence in 1947, ये इंपॉर्टेंट है। पहला सेशन तो 1952 में होता है दोनों का, लेकिन जो एग्जिस्टेंस में आ गए थे वो 1947 में आ गए थे। It is the representative of people and enjoys immense power. तो बहुत सारी पावर है, ठीक है, पार्लियामेंट के पास। और साथ ही साथ पार्लियामेंट है क्या, तो रिप्रेजेंटेटिव है किसका, पीपल का, ठीक है, सिटीजन का। Elections to the parliament are held in similar. अब देखिए अगर पार्लियामेंट में आप देखेंगे, ठीक है, तो पार्लियामेंट में जो इलेक्शंस होते हैं वो सेम तरीके से होते हैं जैसे स्टेट लेजिस्लेचर में होते हैं, जिसको विधानसभा कहते हैं हिंदी में। तो पार्लियामेंट का जो तरीका है वो सेम है, आम जनता जो होती है वोट देती है, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनती है और रिप्रेजेंटेटिव जाके गवर्नमेंट को फॉर्म करते हैं, गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं, ठीक है, पार्लियामेंट में, ठीक है। अगर स्टेट है तो उसमें स्टेट लेजिस्लेचर होगा और अगर नेशनल लेवल की बात करी जाए तो पार्लियामेंट होता है। The country is divided into several constituencies, तो अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, कॉन्स्टिट्यूएंसीज, कॉन्स्टिट्यूएंसीज में कंट्री डिवाइडेड है, ठीक है। और हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से कितने पर्सन चूज होके आते हैं, केवल एक पर्सन पार्लियामेंट पहुंचता है। The candidate who contest election usually belong to different political parties. अब देखिए जैसे मान लीजिए लखनऊ एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ठीक है, अब यहाँ मान लीजिए कई सारे मेंबर्स होंगे जो चुनाव में खड़े होंगे, ठीक है। अब मान लीजिए तीन मेंबर्स हैं तो हो सकता है कि ये पहला मेंबर जो है वो बीजेपी का हो, सेकंड मेंबर हो सकता है कांग्रेस का हो, थर्ड हो सकता है समाजवादी पार्टी का हो, ऐसे ऐसे अलग अलग मेंबर्स होंगे तो अलग अलग पार्टी से खड़े होते हैं। ऐसा नहीं है कि तीन मेंबर्स बीजेपी से खड़े होंगे, दो मेंबर कांग्रेस से, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो हर एक पार्टी से, हाँ, मतलब हर एक, हाँ, पार्टी से अलग अलग मेंबर्स खड़े होते हैं, ठीक है, और एक पार्टी से केवल एक ही मेंबर खड़ा होता है। One elected, once elected these candidates become member of parliament. जब ये इलेक्ट हो जाते हैं तब इनको क्या कहा जाता है, तब इनको कहा जाता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, तब ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन जाते हैं। इसको हिंदी में सांसद भी कहते हैं। These MPs together form the parliament. और अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से जब, अ, पार्लियामेंट के मेंबर्स इलेक्ट होके आते हैं तो वो क्या बनाते हैं, एक पार्लियामेंट बनाते हैं।
ठीक है। The parliament perform several function. अब इनके अगर फंक्शन देखें तो कई सारे हैं। पहला, नेशनल गवर्नमेंट का फॉर्मेशन पार्लियामेंट में ही होता है, ठीक है। जो मेजॉरिटी पार्टी होगी, पॉलिटिकल पार्टी, वही क्या करेगी, सरकार बनाएगी। द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, देखिए क्या क्या है बता चुके हैं आपको। The parliament keeps a check, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा पॉइंट, ठीक है। ये फंक्शन दिए गए हैं पार्लियामेंट के कि ये क्या करता है, keeps a check on ministers and their work. तो मिनिस्टर्स कौन सा काम कर रहे हैं, अब देखिए पर्सनल वर्क की यहाँ बात नहीं हो रही है, जो भी गवर्नमेंट से रिलेटेड वर्क है, जो भी पब्लिक वर्क है, तो किस तरीके का काम कर रहे हैं, कोई ऐसा तो नहीं है घोटाला वोटाला चल रहा हो, तो उससे रिलेटेड जो भी चेक रखना होता है, जो भी एक तरीके से जवाबदेही होती है, वो मिनिस्टर्स की किसके प्रति होती है, तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या मेंबर ऑफ लोकसभा के प्रति होती है, ठीक है। MPs MPs have the right to question. अब देखिए एमपी जो है उनके पास एक पावर दी गई है कि वो अपने मिनिस्टर से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अब ये नहीं घर जाके क्वेश्चन पूछेंगे, उसके लिए क्या होता है, क्वेश्चन आवर एक, एक सेटअप क्रिएट किया गया है जिसको क्वेश्चन आवर कहते हैं। जब, जब पार्लियामेंट चलती है तो उसमें एक, एक ये कह सकते हैं एक, एक घंटा होता है पूरा, ठीक है, वन आवर का एक पूरा एक टाइम पीरियड है जिसमें वो क्या कर सकते हैं, अलग-अलग एमपीज क्वेश्चन पूछ सकते हैं किससे, मिनिस्टर से। इसी से ही जवाबदेही तय होती है। और मिनिस्टर क्या होगा, आंसर चाहे वो लिखित में दे चाहे वो ओरल में दे, इस तरीके से आंसर देते हैं, वो डिपेंड करता है क्वेश्चन कैसा है, ठीक है। The government gets valuable feedback, और गवर्नमेंट जो होती है उसको फीडबैक भी मिलता है, and is kept on its toes by questioning by the MP. अब देखिए क्वेश्चन जब पूछेंगे तो कहीं ना कहीं आंसरेबल हो जाएंगे एमपीज, ठीक है, मतलब जो मिनिस्टर्स हैं वो आंसरेबल हो जाएंगे एमपीज के प्रति, उनको आंसर देना पड़ेगा। अब आंसर वो गलत तो दे नहीं सकते क्योंकि बाद में वो फैक्ट चेक भी होता है, तो कहीं ना कहीं जो सरकार होती है वो थोड़ा बहुत डरती भी है इस चीज़ से, कोई भी, कोई भी गलत काम करने से डरती भी है, ठीक है। तो ये भी आपको थोड़ा सा यहाँ पर बताया गया है। In all matter dealing with finance, देखिए कोई भी फाइनेंस से रिलेटेड मैटर है, जैसे मान लीजिए कोई पैसा अप्रूव करना है, कहीं कोई पैसा निकालना है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, तो क्या होगा, पार्लियामेंट का अप्रूवल सबसे ज्यादा जरूरी होता है, उसके बिना ये काम नहीं हो सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या कहा गया, parliament makes laws for the entire country. तो पता ही है आपको कि पूरी कंट्री में जो लॉज बनते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको पता होगा तीन तरीके की लिस्ट होती हैं, ठीक है। एक स्टेट लिस्ट होती है, इसमें मेनली लॉज जो है वो स्टेट गवर्नमेंट बनाती है, ठीक है, एक तरह स्टेट गवर्नमेंट ना बोल के हम ये कहेंगे स्टेट लेजिस्लेचर बनाती है। एक सेंट्रल लिस्ट या यूनियन लिस्ट होती है, ठीक है, और इस पे जो लॉज होते हैं वो कौन बनाता है, जैसे डिफेंस हो गया तो डिफेंस स्टेट में नहीं आता, डिफेंस किसमें आता है, सेंट्रल में आता है, तो इस पे जो लॉज होंगे वो पार्लियामेंट बनाएगा। और एक होता है कंकरेंट, कंकरेंट का मतलब ये होता है कि इसमें लॉज स्टेट लेजिस्लेचर भी बना सकता है और पार्लियामेंट भी बना सकता है। तो लॉज के बारे में हमने आपको पूरी बात बता दी, ठीक है। इसके बाद आते हैं the parliament now has more and more people from diverse background. देखिए पार्लियामेंट अगर आप देखेंगे, क्योंकि हम लोग के भारत में बहुत सारी डाइवर्सिटी है, डाइवर्सिटी का मतलब यह है कि बहुत सारे रिलीजन, बहुत रिलीजन है, अलग-अलग कास्ट हैं, अलग-अलग ट्राइब्स हैं, ठीक है, तो अलग-अलग जगह से अलग-अलग लोग आते हैं, तो इसीलिए कहा गया डाइवर्स बैकग्राउंड्स के लोग यहाँ पर आते हैं, ठीक है, there have been an increase in political. अब देखिए, अब अगर आप देखें क्योंकि एम्पावरमेंट हो रहा है, धीरे धीरे लोग जागरूक हुए हैं, तो इसीलिए जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है वो केवल एक वर्ग से नहीं रह गया है, केवल एक कास्ट से या एक रिलीजन से नहीं रह गया है, अलग-अलग कास्ट से, और उसमें भी दलित जो कम से कम जो बिल्कुल निचला वर्ग हुआ करता था पहले, उसमें उनके भी पार्टिसिपेशन देखे आते हैं, उनके लिए सीट्स भी हालांकि रिजर्व करी गई हैं। जो बैकवर्ड कास्ट है उनमें भी आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारे मेंबर्स ऐसे हैं जो बैकवर्ड कास्ट से होते हैं और वो भी अब पार्टिसिपेट करते हैं इलेक्शंस में और जीत के भी आते हैं। और साथ ही साथ माइनॉरिटीज के भी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स होते हैं, ऐसे रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जो लोकसभा और राज्यसभा तक पहुंचते हैं। सम सीट्स आर रिजर्व, देखिए सीट जो है वो रिजर्व्ड हैं एस सीज और एस टीज के लिए। अब एस टी के लिए अगर आप देखेंगे 47 सीट्स अभी रिजर्व हैं और 84 सीट्स रिजर्व हैं किसके लिए, एस सीज के लिए। कहाँ पर ये दोनों सीट्स हैं लोकसभा में। राज्यसभा में कोई रिजर्वेशन इस तरीके का नहीं है फिलहाल। ठीक है, अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अभी 2023 में क्या हुआ है, वुमेन को भी रिजर्वेशन दिया गया है कहाँ पर, पार्लियामेंट में और स्टेट लेजिस्लेचर में। ठीक है, तो ये बात भी थी। और ये कब हुआ है, 2023 में 33% रिजर्वेशन दिया गया है। तो ये पूरा चैप्टर था जो हम लोग ने डिस्कस किया। इससे आपको पता चल गया होगा पार्लियामेंट है क्या, पार्लियामेंट का फंक्शन क्या है, पार्लियामेंट का कंपोजिशन क्या है, पूरी बातें हम लोग ने पार्लियामेंट से रिलेटेड कर ली है। ठीक है, इसके अलावा और भी कई सारे लेक्चर्स हैं जिसमें हम लोग ने नोट्स को, एमसीक्यूज को, क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस किया है, उसको आप देख सकते हो और अपना रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अभी के लिए फिलहाल नहीं, thank you very much, good bye, जय हिंद।